वेलकम टो एडिजोस, एडिजोस में आप सभी लोग का स्वागत है दोस्तों कुछ दिनों से लगातार रेलवे भरती को ले करके काफी सारी न्यूज है रेलवे भरती में गोटाला हुआ है या फिर इस तरह से जो रिजल्ट में हराफेरी हुई है वो किस कारण से हुई है तो इस पर पी आई बी ने नोटिफिकेशन जारी किया है रेलवे भरती बोर्ट की तरफ से रेलवे भरती बोर्ट पटना ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें बताया है कि रिजल्ट में किस तरह से नॉर्मलाजेशन हुआ है यानि उन्होंने अपनी पूरी clarity रखे है सामने इसमें तो ये पूरा notification मैं आपको पढ़ कर सुनाना चाहूंगा यहां पर जो है Press Information Bureau Government of India Misinformation being spread about label 1 result of railway recruitment board ऐसा ये कह रहा है कि misinformation जो है वो फैलाई जा रही है गलत जानकारी फैलाई जा रही है For label 1 result, no new method of result preparation was introduced इन्होंने काई कि label 1 के result में किसी भी तरह का नय method जो है result preparation में नहीं अपनाया गया है As per the centralized employment notification marks secured by the candidate are subject to normalization जो भी marks आये हैं वो candidate को normalization करने के बाद आये हैं तो मेरा सवाल यह है अभी भी कि आपने फिर raw marks क्यों नहीं दिखाया एक सवाल यह मेरा अभी भी बनता है जब तक इस पर clarity नहीं आईगी raw marks हरे एक candidate का दिखाना होगा दूसरा सवाल मेरा यह बनता है कि आपको final answer की यानि master answer की क्यों नहीं दिखाई जब आपने candidate से 50-50 रुपे ले लिए कि question के लिए objection करो objection करने के बाद आपको final answer की दिखाना चाहिए जो आपने नहीं दिखाया तो यह दो चीज आप clear कर दीजे सबको कोई problem नहीं होगी ठीक है next यहाँ पर जो इन्होंने लिखाया on normalization marks secured by the candidate can become more than total marks of exam paper देकि एक चीज यहाँ पर आपको इन्होंने clear कर दिया है कि normalization का जो method है उसमें secured marks जो है वो total marks से ज़्यादा हो सकता है यह उन्होंने clear कर दिया ठीक है next यहाँ पर है this method of normalization is being followed by for nearly 19 years now since 2000 2000 से यह normalization का method जो हो apply किया जा रहा है इसलिए आपको इसमें कहीं problem नहीं होना चाहिए कि normalization का जो marks है वो 100 से कैसे बढ़ गया तो इन्होंने clear कर दिया कि normalization के marks में 100 से ज़्यादा marks आ सकते है यानि 101, 109 आपने देखा है तो वो possible है उसके बाद next इन्होंने जो यहाँ पर update दिया इन्होंने कि RRB had invited online application against centralized notification number 2018 published by RRB 10 February 2018 तो यह notice I.T. 10 February 2018 2018 को जिसके लिए total 62,907 vacancy थी उसमें काफी जैसे एक करोड नवासी लाक्स 78,913 candidate online apply किया गया था form और उसमें जो यह वर्ल्ड की largest computer based test हुआ था जो की conduct रहा गया था 51 दिन तक from 17 September 2018 से 17 December 2018 और 122 shift में इसमें total exam हुआ था ठीक है next यहाँ पर है जो the result of the computer based test was announced on 4-3-2019 4 March को result आया था और उसके बाद जो है यहाँ पर important instruction दिया हुआ है कुछ इन्होंने कि यह जो है notification के अंदर यह para 7 में दिया गया था कि जो है normalization किया जाए का उसके यहाँ पर है now large number of candidates have presented on the result declared by RRB on the method adopted for the same for the computer based test no new method इन्होंने फिर यही का है कि किसी भी तरह का नया method नहीं अपना गया है computer based test के ले करके normalization जो हम पिछले 20 साल से 19 साल से करते आ रहे हैं वही normalization का method हम अपना है हमने और वो उन्होंने formula बता है नीचे जो सभी आपको पता है कि इस formula के according जो है जैसे कि यहाँ पर जो formula लिखा है इसमें मतलब बताया हुआ इन्होंने के standard deviation लेते हैं highest average score और base of normalization उसके बाद फिर जिस shift में एक्जाम होता है वहाँ का normalization निकालते हैं फिर raw score of the candidate तो raw score of the candidate आपने जब निकाला तो फिर raw score of the candidate क्यों नहीं दिखा रहे हैं यह दिखाना जरूरी है ठीक है आप कितनी भी सफाई दें यह सवाल बनता है raw score of मैं यह नहीं कह रहा है कि परिच्छा का result cancel कर दिजे या जिनका selection हो गया उनका selection रद कर द सब्सक्राइब कर देखो और और बी एक्जामनेशन कप्यूटर बेस तेस्ट हेल सिंस 2000 जो कि मैंने यहाँ पर बता दिया इस नोट अनकॉमन डैट नर्मलाजेशन माक्स सेक्यूर बाइट बाइट वुट गो मोर दैन तो टोटल मार्स उप एक्जाम पेपर यह किसी तरह क test cbt जैसे कि level 1 में computer based test cbt 126. the maximum normalized marks of any candidate in level 1 जो maximum marks गया है किसी भी candidate का वो 126.13 यानि 100 नंबर के paper में इनका normalization होने के बाद 126.13 maximum marks गया है ज्यादा किसी भी तरह का mark किसी के पास है तो वो गलत है या तो वो फैला है जा रहा है गलत तरीके से या फिर वो valid नहीं है next यहाँ पर देखे इन्होंने जो काहा है कि वो काहा है कि before publication of result all candidates were made prior to the question paper master answer key and their own evaluated answer sheet the objection tracker was accessible to the candidate from 14 January से 20 January during this 1.58 lakh candidates submitted their objection which were considered and reviewed it may be noted that additional 1.5 lakh job railway will be also be recruiting 2.3 lakh more people over next 2 years इन्होंने बताए 1.5 lakh jobs है वो और आने वाली है चली इक चीज़ों को तो मैं छोड़ रहा हूं एक और update आया railway आररवी पतना ने जारी किया है जहाँ पर आप लोगोंने देखा होगा कि लगबख 82 candidate जिनका roll number लगातार है ठीक है वो पास किये हैं तो उनके बारे में भी railway board पतना ने कहा है कि जो ये candidate 82 है ये बिलकुल सही है और इन्होंने इसलिए पास किया है क्योंकि य ये होता है CCA इन railways की सारे candidate है ये सारे जो 82 candidate दिख रहे है जिनका roll number लगबग लगातार से जो है वो लगातार है तो ये CCA क्या होता है इसके बारे मिन्होंने बताया कि CCA होता है course completed act in apprentice तो CCA जो कर रखा है जो उन्होंने apprentice की विए railway के अंदर उनका selection हुआ है वो ठीक है क्य के लिए reserve थी तो उस 20% में काफी vacancies आती है लगबग जो है वो तीन हजार कुछ लोगों का selection होना था जिसमें 300 कुछ लोग ही select हो पाए है ऐसा उन्होंने बताया 331 लोग जो है वहाँ पर select हुए है जिसमें उन्होंने बताया कि 3594 candidate का selection होना था लेकिन जरूरत थी उनको seat के recording लेकिन 331 candidate ही pass हो पा है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उन्हों सभी candidate को 40 से उपर marks था जो भी general category के थे उन्हों सब को 40 से उपर marks था 331 candidate को तो उन्होंने 331 candidate को CCAA में पास कर दिया है ठीक है तो यह SCST OBC जो भी थे इनको सब को पास कर दिया है जिनका marks 30 से उपर था और जिनका general candidate में 40 से उपर था तो इन्होंने पास किया तो इस पर भी इन्होंने दलील दे दी ठीक है और यह सारी चीजें आप लोग को clear हो गई है अब मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले एक दो दिन में एक और notification जारी करी दिया जाएगा master की और आपके raw marks भी दिखा दिया जाएग